वेलकम तो रेक्स इंसिटूट वॉपला ही चलते वीडियो में जी सर यह अपन गैस चार्जिंग कर रहे हैं गैस चार्जिंग से पहले अभी इस मशीन में हमने वाल लगा है इसमें शक्षान और डिस्चार्ज वाल हमने दोनों नए डाले हैं लिकेस्ती दोनों को अपने बदल दिया बदलने के बाद अब इसमें कोई किसी भी परकार का गैस नहीं है अब इसमें गैस चार्जिंग करने से पहले जब अपने पोला अंदर जीटे भी एर गया एर निकालने के लिए यह देखे हम आपास यह वेक्यूम पंप है इस वेक्यूम पंप से फम एर निकालने लिए अपना जीरो प्रेशर में दिखा रहा है यह अपना वेक्यूम पंप इसको अन करने काद यह इसका यह माइनस की हो जा रहा है इसको अपन दस तल्दर और बिस मिर्ट कल देंगे बद यह वेक्यूम हो जाएगा साउंड भी चेंज जा रहा है हमारी मशीन पूरी रखी में आगा है जो ओईल फॉइल है वो सब खतम हो जाएगा इसको बेक्यूम करने की प्रोसेस एक बार बता देता हूं में फिर से यह आपकी जो मशीन है तो बार आपके सब्सक्राइब जाया है जा और इसमें होता ही जिया जाएगा और या पर यह आपके यह आपका चरजिंग लगी यह यह यहापन शर्चन वाल और डिशायं ओना बदल चुपे ये इस charging line के तुरू ये पूरे system में जितने भी air लगी हुई है पूरे air को निकाल लेगा जब ये air निकल जाएगी तो ये minus 30 आजाएगा गेज अपना जब minus 30 आजाएगा तो हम इसको गेज को बंद करके इसके बाद ही इस पे gas चार्ज करेंगे जिससे हमारे इसमें बिल्कुल भी air ना रहे है और oil जो आ रहा था वो भी भड़ जाएगा वो पूरा हड़ी आगा वो अपने nitrogen फ्लेश करी गया तो पूरी अच्छा nitrogen से फ्लेश कि है और अब air पूरी हम निकाल रहे है इस machine के तुरू और यह पूरा जब air इसकी zero हो जाएगी minus 30 पर यह देगा देखे धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है और इसके वाद हम क्या करेंगे इस पे gas को डालने का काम करेंगे तो अब इसको दस से पंदा मिनिट लाएगा process में वी courses के लिए आप हमें call कर सकते है mobile है computer है laptop है fridge, AC, washing machine जो भी आप सीखना चाहते है direct life practical होंगे जिनको काम आता है 20-30 सालों से जो काम कर रहे हैं उनी से हम काम कराते हैं वह हमारे साथ होते हैं हमारे partners होते हैं और आप देख पा रहे होंगे दास्तर जो fridge AC line के एक खुद institution है अपन ऐसे स्टुडेंट से कि सीखने के बाद भी दो महीने चार महीने बाद भी क्या होते हैं दो साल चार साल बाद भी मिलने आते हैं यह माइनस 30 आगे है यह अपने machine को बंद कर दी है अगर machine में लिकेज होगा तो यह वेक्म जो अपने के यह एक्रूड जागा जो बिलकुल भ अब इसमें गैस डालने जा रहे हैं अब इसको अब इसको ओपन करेंगे अब इसमें इस charging line में जो अपनी gas आई है इसमें जो अपने भी machine में से निकाल का अपने cylinder को लगा जो इसमें air आई है हम उस air को भी निकालेंगे इसको फोड़ा सा रूस करेंगे इसमें के बेसा ना चाहिए इसमें gas आना चाहिए अब हमारे इसमें कोई air नहीं है बग नहीं बचा अब इसे gas आना चाहिए ना air के बाद अबने देखा यह जाएगा 150 के आसपास इस्टेंड प्रेशर तो चेक कर लो ने डिस्काउट है कि नहीं है अबने क्लास में लाइफ बीडियों दो हां सेट करो वो मॉनिटर से टीवी बन गई हो कितना जाएगा सरी 150 अबने देखें यह देखें ना इस पर जबने लगा इस पर नहीं ना चाहिए नहीं अब ही उपर आना चाहिए देख ली और अगर यह को लिग नहीं आ रही तो फिर इसका मतलब इसमें यह दो पाइप लगे हुए अगर यह पतले वाले में बोले तो डिश्टार्ड लाइन में अगर कभी भी आइस आती है तो आपका इंडोर चोक है अब वो चोक कच्रे से भी हो सकता है प्रिट आपका इसका है वो प्रोच को सकता है वो अप्रोच प्रोच चोक तो आपका इसका है यह अगर बोल्याद पॉच्चुक्त कि यह बंदूब प्सकार बंदू है एंदे बंदू मैं भीखना रादाँ हईक भीखना कि अंदू तेस्टर देने टेस्टर कुछ भी वहाँ पर रिमोर्ट होँ रूल देने जाके इसको फ़र ग्यास अभी कमी भड़ते हैं ताकि इनको भूली दिखा देंगे ग्यास पॉप कैसे होता तम ये भी कैसे पता चलेगा उसके लिए जल्दी कर यार जोखने जोखने के लिए आप हमें जॉइन कर सकते हैं ऐनुबं और को नहीं होगे उसके जासे बेसाएं तुर आखने अचुछ और को जाएं फ्रीज, AC, वाशिंग मशीन, LCD, LED जो भी सीखना चाहें इसकी क्या जरूत है ओन करो जाके ओन करने इसी ओन करो नहीं जाके आई चलते हैं इसको ओन कर लेते हैं आउन करने के बाद क्या इस्तिती बनती ही हो देखते हैं अभी यहाँ पर प्रॉपर कूलिंग दिख रही थी अब देखें यहाँ पर यह जा चुका है ठीक है तो गैस डालते समय यह आ रहा था और इस पर भी कूलिंग देखें इस पर आप लगाँ यहाँ यहाँ देखें तो आप यह देख पा रहे होंगे सारी चीज़ और यहाँ पर अभी हमने गैस को रोक रखा है तो टॉप अप के लिए किस तरह से करना है क्या करना है वो सारी चीज़े हम यहाँ पर अभी और कर आएंगे हम इस ही गौन कर लेते हैं और देखते हैं बीच में क्या दिक्कते आती है पीबर आता है जी सर्ट पीज़र आता है पीज़र आता है जी आता है अब हम चलता है अब हम चलते हैं इसको हमने चालू कर लिया है और आगे देखते हैं क्या इस्तती बन रही लगभग दो से तीन मिनट लेगा ना दासर जी तीन मिनट बाद ये चालू होगा तो इसको देखते हैं भी अब फ्रीज ए से जब तक दो एक बढर बता दीजें जी ये अपना कंप्रेशर जिसमें से ये अपना ये आ रहा है अपनी दिश्चार्ज लाइन डिश्चार्ज लाइन सबस्क्राने कंडेंसर पर घ्या गया कंडेंसर से होते हुए फिल्टर केपलरी के सरूं ये पहुझ ग ये श्रिट्चन लाइन से अपना जैस रिट्रेन आता है, रिट्रेन आने कवाद ये पॉट जाएगा अपने, इसमें पानी आता है क्या? हो भी ऐ इस आएन लिक्वीड लाइन जिटो, पानल Ses दोल्टरेन निट्रेन आता है रिट्रेन आता है, अपने डिट्रेन लाइन से स्ट्पेसे ञिगा है है अपना लेकल आती लाइन से गर में वाटेना कशिकान क्यू आइगा है लाख ठीजर उय नगने है, जब शल्रिट र अब आएगा तो वह प्रेशन में डार्ट लिक्विट में जाया इसलिए यह एकुमिलेटर लगा जाते है जिसे मफलर भी कहा जाते है मफलर लाइगा टो लिक्विट लाइगा इसे इह नूचे से कंपरेशन वापा जाया एगा तो चालू हो चुका है आपक सेसे देखिए, गेसर की लिखा रहा है इस तीस भी आपका है। सिसाले ने आपके दिशाइ लाइन में तीसर की आपके है काव्य आपका है देखो, इसले मैंने ग्यास कब भराता है, ताकि यह आइस भी आपको बिसा सब्सक्राइब, विल्कुल यह आपको आइस दिखरी होगा, यह मोटे से, अब बात एक ग्यास चाला, चालू भी, अब देखे, ग्यास कंटिन्यू करते हैं, इसको दीर दीर खोलना, इसको दीर दी इसक bon now, इसको दीर करो दीर खोलना, इसको दीर करो दीर करो नहीं अच्टणिश्चस, दीर करो? पिर कर सक आओ जो आएब दैक पोलोँ पार, दीर पिर खोलना, आओन आहाओ ऐसे असे जाता रहेगा यह आई अपने हो रहेगा इहां से का रहा लाइन जारें इसे अधिर फूरी हुई और कभी भी हो यहां तक जाता है अगर यहां पर जम रही तो मतलब डैस को टॉपप तो यहां पर लेगा बनका के देख रहे, बैक प्रेसर किता है यह है, पोटी, मतला बी ओल्ड बढाना है, अब अब बन इसको फिलते बढा सकते, तो यह आपको किता है गया, शाले, किता होशी है, तेसर, तो पना भी चानि करना बहुता है, तो इसको अब चानि करना बविटना ओड ज़ा ज़न करना है, तो ज़न जहां जारेगी प्रेसर बारेगी, जोईन्टो को तोडेगी कितना जाना सर्— ये 30 से 30 शेट रनिं में रनिं में इसको कहते है अपन? रनिंं प्रेशर या फे शक्षन प्रेशर रनिंप्रेशर या संक्षण प्रेशर ? सक्षन प्रेशर यहोते काम यहोते life practicals एक्चुल आप सिखेंगे, एक्चुल आप करेंगे पूरी तरह से चल रहा है खोगे होगे और होगे love पेसरेटेज और फिक्स टेज गोड़ ही तो यहीं से कर दो है अब यह हमारा गैस यह वापस आरह है अगर यह वापस नहीं आरह है बतलब मशीन आपकी चोक मार गई कहां तक जाना चाहिए एक सो चालिज से एक सो साफ के आसपस से लिए दुला अपकी आफ एक सो साफ से उपर भी जातीगे है यहां वह अजता है पेंगी एक सबसे सभी कंडीशन या पुलिए गया और फॉट इपाइफ श्ञते एक सो पछाट के आसपस जाता है सीजिन के अशाट रहें तो थोड़ा ओप निचे हो जाता है साट गया अब हम इस मशिन को प्रैक करेंगे फिर दुबारा चालू करके देखेंगे जब सा एक गेज को लगे रहे हैं यह देखिया आप इस तरह से पूरा काम करा है स्टूडेंट्स को सामने रेपैरिंग कराई और सामने काम करा है तो यह हमारे दासरे जो एक्चुल काम कराते हैं सामने चीज होगा और कॉर्सेस के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं मुबाइल फ्री जेसी वाशिंग मशीन एलसी रियालिडी थैंक्स पर दा वाचिंग